प्रिहिस्टोरिक पीरियर्ड इसमें आप देखेंगे क्वेशन्स भारत में पर्थम पुरा पासाणी उपकरण की खोज करने वाले रावर्ड बुरुस फुटे थे एक वो क्या थे भूगर्व विग्यानिक थे भारतिय उप महादीब में किर्षी के प्राची इंतम साच कहां से प्राप्त हुए हैं लहुरा देव संद कबीर नगर जिला उत्तर परदेश में ये इस्तित है और नेक्ष्ट है खाद्यानों की किर्षी सरपर्थम प्रारंभ हुई और नेक्ष्ट है इस अस्तल से मानो कंकाल के साथ कुट्टे का कंकाल भी सवाधान से प्राप्त हुआ बुर्ज होम से और नेक्ष्ट कोश्चन है उत्खनित प्रमाणों के अनुसार आखेट यों पस्पालन का प्रारंभ हुआ था मध्ध पासानकाल से अब आगे इसमें है भारत में मानो का सर पर्थम साच कहां से मिला नर्मदा घाटी से उस अस्तल का नाम बताईए जहां से प्राचीनतम अस्थाई जीवन प्रमाण मिले हैं मेहरगड लगबख साथ सो बीसी में गैरिक मृत भान पात्र ओसी पी का नाम करण हुआ था हस्तिनापूर में ताम रम्ब काल में महराष्ट के लोग मिर्टकों को घर्व के फर्स के नीचे किस तरह रख कर दफनाते थे उत्तर से दच्छन की ओर बिरहत पाचाण या मेगालित इस मारकों की पाचान की गई है सबसे पहले इसकी पहचान की गई मिर्तक को दफनाने के अस्थान के रूप में मानो द्वारा सर पर थंप्रिप्त अनास था जो राह का टीला किस नौपासाणिक अस्थल से संबंदित है सगन कल्लू भारत के किस आरंबिक पुणापासाण यूग के सिला सरय से सरबाधिक चित्र प्राप्थ हुए है भीम बेट का नर्मदा नदी नौदा टोली का उत्खनन किसे किस ने किया था एश्डी सांक लिया ने किसको चालको लिथिक यूग भी कहा जाता है कुम्भकारी का सरब्पर्थम प्रमाण किस यूग से प्राप्थ हुए है नवपासाण काल से भारत का सरब्पर्थम प्रियोग में लाया जाने वाला धातु है ताबा ये था ये हमने आपको प्राचेन इतिहास का प्रगितिहास सिकाल का मैं एक्स्प्लैन किया हूँ अब अगले आने वाले पार्ट में हम सिंदु घाटी सबिता से रिलेटेड कुछ कोश्चन आपको हम प्रुबाइट करवाएंगे अगर ये अच्छा लग रहा है तो आगे आने वाले वीडियो को जरूर देखिएगा आप लोग